श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, रथ सप्तमी, अचला सप्तमी, भीमाष्टमी, इसे कई नाम से जाना जाता है। इस दिन माँ नर्मदा जन्मोत्सव भी मनाया जाता है। इस दिन सूर्योदय से पहले उठकर तीर्थ स्नान किया जाता है, फिर उगते हुए सूरज को जल चढ़ाने की प्रक्रिया की जाती है। इसके बाद दिन में ब्राह्मण और ज़रूरतमंदों को दान भी किया जाता है। इस दिन आप कुछ उपाय करके अपने जीवन की समस्याओं का भी समाधान प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपके जीवन में कोई कठिनाई चल रही है, कोई परेशानी आ रही है या फिर कई बीमारियों से घिरे हुए हैं, तो इस दिन सूर्य भगवान की विशेष पूजा करके आप अपने जीवन में सुख, समृद्धि और वैभव की प्राप्ति कर सकते हैं। आपके जीवन में अगर लक्ष्मी की भी कमी है तो इस उपाय को आप ज़रूर कीजिएगा, जो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। आज का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है और इस विशेष दिन में आप माता लक्ष्मी को भी मना सकते हैं, साथ ही माँ नर्मदा की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। और सबसे विशेष बात यह है कि इस दिन रथ सप्तमी, अचला सप्तमी यानी सूर्य भगवान की भी पूजा की जाती है। मत्स्य पुराण के अनुसार बताया गया है कि सूर्य भगवान को इस दिन रथ मिला था, इसीलिए सूर्य और उनके रथ की पूजा की जाती है। ग्रंथों का कहना है कि ऐसा करने से महापूजा के बराबर ही फल मिलता है। श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को कंबोज के राजा यशोधर्मा के बारे में बताते हुए कहा था कि माघ महीने में इस सप्तमी को व्रत करने से उस राजा को कई बीमारियों से छुटकारा मिला था और बुढ़ापे में भी संतान हुई थी। इससे वे चक्रवर्ती राजा भी बने थे। ब्रह्म, स्कंद, शिव, अग्नि, मत्स्य, नारद और भविष्य पुराण में इस दिन को बहुत ही खास बताया जाता है। इस पुराणों में कहा गया है कि माघ महीने के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि पर तीर्थ स्नान और सूर्य पूजा से बीमारियां दूर होती हैं, साथ ही उम्र भी बढ़ती है। इस दिन किए गए दान पुण्य कभी खत्म नहीं होते और कई गुना शुभ फल की प्राप्ति होती है। साथ ही इस दिन व्रत करने से संतान सुख मिलता है और मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। स्नान करने के बाद आप सूर्य भगवान को जल अर्घ जरूर दें। उस जल में आप काला तिल, लाल पुष्प, एक चुटकी हल्दी जरूर मिला लें। साथ ही अर्घदान के बाद आप अनुष्ठान सूर्य भगवान को कलश से धीरे धीरे जल अर्पित करें और साथ ही आप किसी दान का संकल्प लें। वह सूर्य भगवान के नाम से आप किसी को भी कोई भी वस्तु का दान दे सकते हैं। तिल का दान दे सकते हैं, गुड़ का दान दे सकते हैं, कंबल दान दे सकते हैं या फिर आप आपकी जो भी मर्जी हो उस चीज़ का दान अवश्य करें। इस अनुष्ठान के दौरान भक्तों को नमस्कार मुद्रा में ही होना चाहिए। सूर्य नमस्कार भगवान की दिशा पूर्व की ओर करके सूर्य भगवान को सूर्य नमस्कार करना चाहिए। इस दिन आप सूर्य भगवान को लगातार दो से तीन मिनट तक देखते रहेंगे तो आँखों की रोशनी प्रबल होती है। इसके बाद भक्तों को घी के दीपक से, लाल पुष्प और कपूर से, धूप बत्ती से भगवान सूर्य का पूजन करना चाहिए। माना जाता है कि इस दिन सभी अनुष्ठानों के करने से सूर्य भगवान अच्छे स्वास्थ्य और दीर्घायु की सफलता का वरदान देते हैं। यदि आप इस दिन माता नर्मदा की भी पूजा करें तो आपको लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। माँ लक्ष्मी के अनेकों रूप हैं, जिनमें से एक रूप है माँ नर्मदा। माँ नर्मदा भगवान शिव को अति प्रिय होती हैं, क्योंकि माता नर्मदा उनकी पुत्री के रूप में कही गई हैं। और माता नर्मदा की पूजा करने के लिए आप शिव भगवान के शिवलिंग पर ही जल अर्पित करें, क्योंकि शिव भगवान के शिवलिंग के अंदर माता नर्मदा ही विराजमान हैं। आप उनकी पूजा अवश्य करें। शिवलिंग पर एक बेलपत्र, धतूरा, भांग और एक लोटा जल जरूर अर्पित करें। साथ ही अक्षत के कुछ दाने भी अर्पित करें। भगवान की असीम कृपा प्राप्त करने के लिए और लक्ष्मी प्राप्ति के लिए कमल गट्टे भी अर्पित करें। ऐसा करने से आपके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहेगी, आपकी मनोकामना शीघ्र ही पूर्ण होगी। जो भी समस्या चल रही है आप बोलते हुए भगवान पर अक्षत जरूर अर्पित करें। तो दर्शकों, और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िएगा। अधिक से अधिक इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।